Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज बात करते हैं intellectual property की। तो intellectual property मीन्स क्या होता है? Intellectual property मीन्स होता है कि जो ह्यूमन माइंड ने जो क्रिएट किया है, यानी मनुष्य ने जो बनाया है खुद से, उसको लेते हैं intellectual property के अंडर। तो intellectual property में जैसे कि अगर किसी ने कोई चीज़ खोज की है, किसी ने बुक लिखी है, पोएट्री लिखा है, ये सारे intellectual property के अंडर आते हैं। तो इसके कितने टाइप्स हैं? सबसे फर्स्ट है copyright, patents, trademarks, industrial design और जियोग्राफिक इंडिकेशन। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कॉपीराइट की। तो कॉपीराइट का मतलब क्या होता है कि अगर किसी पर्सन ने कोई बुक लिख दी है, ठीक है, या कोई आर्टिस्टिक वर्क किया है, तो वो ये चाहता है कि सिर्फ वो मैं यूज़ करूँ, ऐसा नहीं है कि किसी और ने आ, अपने बिहाफ पे, और कहीं आजकल जैसे कि यूट्यूब चल रहा है तो उसने ये मेंशन थोड़ा सा कुछ करके और उसने ये बोल दिया कि मैंने बनाया है, तो वो ये चाहता है कि उस चीज़ के लिए मेरे को ही कॉपीराइट मिले। तो इसके लिए इंडियन गवर्नमेंट ने एक एक्ट पास किया था जो कॉपीराइट एक्ट 1957 में बना था। उसके बाद बहुत सारे साल, मतलब कि 1957 के बाद में बहुत सारे अमेंडमेंट भी आए। तो copyright in India is governed by copyright act 1957। उसके बाद बात करते हैं copyright protection original work, for example artistic, musical form या lyrics, art, poetry, website, film etcetera. यानी कॉपीराइट इन सभी चीज़ों के लिए, यानी कि आर्टिस्टिक वर्क के लिए मिल सकता है, म्यूजिकल फॉर्म या लिरिक्स के लिए, आर्ट्स के लिए, पोइट्री के लिए, वेबसाइट, फिल्म और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि जैसे लिटरेसी लिटरेचर है, इन सब चीज़ों के लिए कॉपीराइट ले सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं कि जो कॉपीराइट है वो कितने टाइम्स के, मतलब कितने समय के लिए लिया जा सकता है। तो कॉपीराइट एक पर्सन जब तक जिंदा है, कॉपीराइट लिया उसके बाद तक वो जब तक जिंदा है तब तक, उसके साथ ही साथ जो मरने के साठ साल बाद तक वो कॉपीराइट उसके अंडर रहता है। ठीक है, तो copyright protection is granted for a period life time of the author, additional में sixty years after death. I hope guys आप लोगों को समझ में आया होगा। So thank you so much.